नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel State Zob. दोस्तों चैनल पर नए आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों SJVN Limited यानी सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट और हिमाचल गवर्नमेंट का एक जॉइंट वेंचर प्रोग्राम है, वहाँ पर graduate apprentice, technician diploma apprentice, technician ITI trade apprentice का रिक्रूटमेंट होने वाला है। दोस्तों इसमें टोटल वैकेंसी 400, ग्रेजुएट apprentice 175 post, technician diploma apprentice 100 post और टेक्नीशियन ITI apprentice 125 पोस्ट। दोस्तों इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर वो 116/2023। दोस्तों इसका जो वेतन मिलेगा, स्टाइपेंड मिलेगा ट्रेनिंग के दौरान आप लोगों को, वो ITI apprentice को 7000 मिलेगा, 9000 मिलेगा डिप्लोमा apprentice को और 10000 मिलेगा ग्रेजुएट apprentice को। दोस्तों क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट, इंजीनियरिंग डिप्लोमा और ITI। मैं डिटेल्सली नीचे आपको आगे बताने वाला हूँ क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, किस पोस्ट में कितना वैकेंसी है, किस स्ट्रीम में। दोस्तों job category central government job है। Age limit 18 year to 30 year, minimum 18 year, maximum 30 year. Age relaxation government rule के हिसाब से मिलेगा। दोस्तों application fee SC ST PWD candidate के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी की ज़रूरत नहीं है। ऑल अदर जितना भी कैंडिडेट है उनको सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी के तौर पर देना पड़ेगा। दोस्तों job location all over Himachal Pradesh, sorry friends Himachal Pradesh में होगा, जहाँ पर SJVN Limited का ऑफिस है वहाँ पर। दोस्तों selection process merit basis selection होगा, कोई एग्जाम नहीं होगा। आपको आपकी ग्रेजुएशन में और आपकी ITI में जो मार्क्स मिला है आपको, उस मार्क्स के ऊपर बेसिस करके आपका सिलेक्शन किया जाएगा, मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। दोस्तों इसका जो अप्लाई मोड है वो ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट होगा 18 दिसंबर 2023 से और अप्लाई का लास्ट डेट 7 जनवरी 2024। दोस्तों हो कैन अप्लाई, कौन अप्लाई कर सकता है? दोस्तों सिर्फ हिमाचल प्रदेश का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, नोटिफिकेशन में इंडिकेट कर दिया, ऑल इंडियन कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। इसका जो ऑफिशियल साइट है वो S J B N India dot com. दोस्तों मैं डिटेल्स लिए आपको बता रहा हूँ, वैकेंसी डिटेल, नोटिफिकेशन का स्क्रीनशॉट। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जो ग्रेजुएट apprentice का जो पोस्ट है, याद रखिए कि वो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट चाहिए। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में जो ग्रेजुएशन की कंप्लीट किया है उनके लिए ही है, नॉर्मल ग्रेजुएशन के लिए नहीं है। दोस्तों यहाँ पे स्ट्रीम होगा मैकेनिकल, जिसमें पोस्ट है 40, और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए 3 पोस्ट, इलेक्ट्रिकल के लिए 45 पोस्ट, सिविल के लिए 55 पोस्ट, आर्किटेक्चर के लिए 2 पोस्ट, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 2 पोस्ट, इंजीनियरिंग पोल्यूशन एंड कंट्रोल के लिए वन पोस्ट, अप्लाइड जियोलॉजी के लिए टू पोस्ट, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए फाइव पोस्ट। और ये जितना भी पोस्ट मैंने बताया इसके लिए सिर्फ अपने अपनी स्ट्रीम पर इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजिकल ग्रेजुएशन होना चाहिए सरकारी इंस्टीट्यूशन से। दोस्तों human resource ten post, human resource post के लिए और फाइनेंस एंड अकाउंट्स पोस्ट के लिए आपको ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम पर, साथ में टू ईयर का फुल टाइम एमबीए किया हुआ होना चाहिए। दोस्तों ग्रेजुएट apprentice का टोटल वैकेंसी एक सौ पचहत्तर। उसके बाद आता है टेक्नीशियन डिप्लोमा apprentice. दोस्तों टेक्नीशियन डिप्लोमा apprentice में स्ट्रीम है mechanical twenty four post, electrical forty post, architecture one post, civil thirty post, information technology five post, सब मिलाकर हंड्रेड पोस्ट। और इसके लिए आईटीआई डिप्लोमा टेक्नीशियन के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए आपको इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए, फुल टाइम डिप्लोमा। दोस्तों ITI apprentice, technician ITI apprentice में जो स्ट्रीम है वो है electrician hundred post, office secretary ship या फिर stenography, office assistant, office management इस तरह का, उसके लिए फाइव पोस्ट, और five fabricator, fitter, welder ten post, mechanics, electronics, general and mechanical five post, information communication technology, IT, computer assembly and maintenance के लिए five post, total one hundred twenty five post. दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा पोस्ट है इलेक्ट्रिशियन के लिए, आईटीआई टेक्नीशियन में हंड्रेड पोस्ट है। दोस्तों इनके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो ITI pass from any recognise, यानी अपने अपनी स्ट्रीम पर आईटीआई पास होना चाहिए। दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगे, अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। फिलहाल ऑफिशियल नोटिफिकेशन और Apply Link के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पे जाइए, वहाँ पर मैंने लिंक दे दिया। Thank you friends, best of luck.